खुद से जीतने और खुद से सीखने वालों को मेरा सलाम।
नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel NHICS MPPSC में। और हम लोग देख रहे हैं अपनी MPPSC prelims की जो यूनिट नंबर 10 है उसे, है ना, और इसमें आयोगों की चर्चा करते हैं। आज जो हमारा आयोग है वह है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, मतलब national commission for SC, है ना, एससी या शेड्यूल कास्ट हम लोग देखेंगे। और आप लोग, आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर, टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं इसकी pdf के लिए, इसका pdf मिल जाएगी आपको। और यदि यूट्यूब पे आप नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही साथ आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जिससे आपको अत्यधिक लाभ प्राप्त हो। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा अनुसूचित जाति आयोग। इसमें आपको ध्यान देना है, जब भी आप अनुसूचित जाति आयोग पढ़ेंगे तो इसके साथ साथ आपका जो ये तो है ही जाति आयोग, है ना, फिर आप देखेंगे कि जनजाति आयोग और ओबीसी आयोग, लगभग लगभग टर्म वही हैं, जितने आयोग हैं, थोड़ी थोड़ी जो चेंजेस हैं उनमें, जो आर्टिकल हैं उनसे संबंधित और अध्यक्ष संबंधित, बाकी शेष चीज़ें जो हैं तो लगभग समान ही हैं। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले किस अनुच्छेद में ये वर्णित है, है ना, ये संवैधानिक आयोग है तो ये अनुच्छेद 338 में है, है ना, आर्टिकल 338 में जो है तो ये वर्णित है, है ना। भाग 16 है संविधान का, ये भी आप ध्यान देंगे कि भाग 16 में जो है तो ये वर्णित है। अब बात आती है इसके मुख्यालय की, तो इसका मुख्यालय दिल्ली में है, साथ ही साथ इसके क्षेत्रीय मुख्यालय भी हैं। क्षेत्रीय मुख्यालय इसके 12 हैं, जिनमें से हम एमपी की बात करें तो एमपी जो है तो हैदराबाद क्षेत्रीय मुख्यालय के अंतर्गत शामिल होता है। अब बात करते हैं जो आयोग बना तो किस तरीके से, क्या शुरू से ही इसका नाम राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग था या कुछ और था। तो शुरू में इनका नाम था राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग, और अगस्त 1978 में पहली बार ये बनता है और इसके अध्यक्ष बनाए जाते हैं कौन, भोला पासवान शास्त्री जी। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग पहली बार अगस्त 1978 में बनाया जाता है और इसके अध्यक्ष बनते हैं भोला पासवान शास्त्री, नाम याद रखिएगा आप। दूसरा नाम आप यहाँ पे देखेंगे, इसे मैं हाईलाइट करता हुआ चलता हूँ, 12 मार्च 1992। अब 12 मार्च 1992 क्या है, तो 12 मार्च 1992 को सिक्सटी फिफ्थ संविधान संशोधन किया गया और इसे संवैधानिक दर्जा दिया गया। किसे दिया गया संवैधानिक दर्जा? राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग को, ठीक है। उसके बाद एक डेट और हमें देखने को मिल रही है, 19 फरवरी 2004। तो 19 फरवरी 2004 को वह ऐतिहासिक डेट है जब 89 संविधान संशोधन हुआ और इन दोनों का विभाजन कर दिया। मतलब जो वर्तमान स्वरूप है वो है 19 फरवरी 2004 से, जिसे अब हम देख रहे हैं राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग और फिर राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, ठीक है। तो यह डेट आपको 19 फरवरी वाली जो डेट है ये आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी होगी। अब बढ़ते हैं आगे।
तो यदि हम बात करें कि वर्तमान में देश में कितनी पॉपुलेशन है, कितने परसेंट जनसंख्या जो है तो अनुसूचित जाति की है, तो हम देखेंगे तो सोलह दशमलव छः तीन प्रतिशत जनसंख्या जो है तो वह किसकी है, वह है अनुसूचित जाति की, है ना। फिर आगे बढ़ते हैं तो और क्या हमें देखने को मिल सकता है। हमने ये देख लिया, जब से क्वेश्चन पूछे आपसे कि वर्तमान स्वरूप कब आया, तो वर्तमान स्वरूप उन्नीस फरवरी दो हज़ार चार को आया। फिर कुछ प्रमुख जो आर्टिकल हैं उनके बारे में देख लेते हैं, जैसे तीन सौ अड़तीस दो है ना, तीन सौ अड़तीस दो में क्या है, तो इसमें संरचना की बात की गई। तीन सौ अड़तीस दो में कहा गया है कि one plus one plus three, मतलब एक अध्यक्ष रहेंगे, एक उपाध्यक्ष रहेंगे और तीन उसमें क्या रहेंगे, मेंबर रहेंगे। आपको ध्यान देना है वन वन थ्री। सेवा शर्तें और पदावधि भी दो में ही दिया गया है, थ्री थ्री एट टू में, और उसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति के द्वारा इनकी जो है तो इन, इन इनकी पदावधि तय की जाएगी, इनके नियम तय किए जाएंगे सेवा शर्तों के, और ये नियम दो हज़ार चार में बनाए गए हैं। पदावधि कितनी रहती है? पदावधि तीन वर्ष रहती है और मैक्सिमम दो बार ये लोग अपना पद, यह पद धारण कर सकते हैं, मतलब दो बार यह पुनर्नियुक्ति के पात्र होते हैं। तो पहली चीज़ हमें क्या मिली यहाँ पे, पहली चीज़ हमें देखने को यहाँ पे मिली कि यहाँ पे संरचना है one plus one plus three, और दूसरा बात मिली यहाँ पे कि तीन वर्ष के लिए इनकी पदावधि होती है। अब बात करते हैं किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है, तो मंत्रालय का नाम है सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण मंत्रालय, है ना। सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण मंत्रालय के अंतर्गत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग आता है। फिर कुछ प्रमुख आर्टिकल और देखते हैं, तो थ्री थ्री एट वन देख लेते हैं। थ्री थ्री वन एट में गठन की बात की गई है, इसका गठन किया जाएगा, है ना। थ्री थ्री एट टू में क्या था, तो आपने देखा कि टू में क्या दिया था, संरचना दी थी, है ना। साथ ही साथ क्या दिया था, पदावधि दी थी, है ना। और क्या दिया था, और दिया था सेवा शर्तें, ठीक है। तो ये आप ध्यान देंगे। फिर थ्री थ्री एट थ्री में क्या दिया है, तो थ्री थ्री एट थ्री में नियुक्ति की बात की गई, कहा गया कि राष्ट्रपति के द्वारा इनकी नियुक्ति की जाएगी। थ्री थ्री एट फाइव जो है, यहाँ पे केवल मुख्य आर्टिकल जो है उन्हें मैंने शामिल किया है, है ना, सभी को मैंने शामिल नहीं किया है। थ्री थ्री एट फाइव जो है उसमें कार्य के बारे में दिया गया है, जो इनके कार्य हैं, क्या काम रहेंगे ये बताया गया है, है ना। जैसे नीति निर्माण करना, सरकार को सलाह देना, किसे शामिल करना है, राष्ट्रपति को उसकी सलाह देना है, ये सब चीज़ें। थ्री थ्री एट सिक्स में क्या है, तो इसमें प्रतिवेदन की बात की गई है, और कि प्रतिवेदन किसे दिया देगा ये आयोग, तो राष्ट्रपति प्रतिवेदन देगा और राष्ट्रपति उस प्रतिवेदन को संसद में रखाएगा। फिर थ्री थ्री एट सेवन में तो प्रतिवेदन राष्ट्रपति को दिया जाएगा, राष्ट्रपति उस प्रतिवेदन को संबंधित राज्य के राज्यपाल को देंगे और राज्यपाल उसे विधानमंडल में स्थापित करेंगे। फिर three three eight eight three three eight eight जो है धारा, उसमें क्या दिया गया, तो सिविल न्यायालय की शक्ति प्रदान की गई किसको, अनुसूचित जाति आयोग को, है ना। तो ये इतने हम देख लिया। पहले में क्या है, गठन है, दूसरे में क्या है, संरचना है, सेवा शर्तें हैं, पदावधि है, तीसरे में नियुक्ति है, पाँचवें में कार्य है, छठे में प्रतिवेदन है केंद्र के लिए, सातवें में प्रतिवेदन है राज्य के लिए, और आठवें में है इनका शक्तियों की बात की गई है, है ना। आगे बढ़ते हैं तो कुछ प्रमुख आयोग भी बनाए गए थे इनके लिए। सबसे पहला जो एस सी एस टी आयोग बनाया गया था तो उसका नाम क्या था? ढेबर आयोग, है ना। ढेबर आयोग बनाया गया था उन्नीस सौ इकसठ में। तो आपसे पूछ कि ढेबर आयोग किससे संबंधित है? ढेबर आयोग संबंधित है एस सी एस टी से संबंधित है ढेबर आयोग उन्नीस सौ इकसठ में। फिर बात करें कि उन्नीस सौ तिहत्तर की यदि हम बात करते हैं तो उन्नीस सौ तिहत्तर में पी टी जीज का एक कॉन्सेप्ट आया। पी टी जीज मतलब क्या था कि प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप थे, है ना। पी पी टी जी थे, पी टी जी, है ना। तो पी टी जी का मतलब क्या था? प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप। ये, ये नाम आप यहाँ पे ध्यान रखेंगे, है ना। और यदि वर्तमान में देखें तो लगभग 75 जो समूह हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं, पी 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 टी जीज के अंतर्गत आते हैं। फिर बात करें यदि हम दिलीप भूरिया आयोग जो है वो क्या है, तो दिलीप भूरिया जो आयोग है वह भी किससे संबंधित है? वह एस सी एस टी आयोग से संबंधित है, एस सी एस टी संबंधित है। और यह दूसरा एस सी एस टी आयोग था जो कि दो हज़ार दो में बना था। पहला कब बना था? उन्नीस सौ इकसठ में, दूसरा बना दो हज़ार दो में। अब हम अध्यक्षों की बात कर लेते हैं तो अध्यक्ष कौन-कौन है इसमें, है ना। तो ये वर्तमान अध्यक्ष की बात करेंगे तो वर्तमान अध्यक्ष विजय सांपला जी हैं, लेकिन पहले अध्यक्ष की बात करें तो उनका नाम है सूरज भान सिंह, ठीक है। तो आप ये ध्यान देंगे कि सूरज भान सिंह जो हैं तो इसके अध्यक्ष थे, पहले अध्यक्ष। अब ये वर्तमान स्वरूप दो हज़ार चार की बात हम कर रहे हैं यहाँ पे, दो हज़ार चार में अध्यक्ष कौन थे? सूरज भान सिंह। लेकिन यदि एस सी एस टी दोनों के जब संयु-, संयुक्त था तो उसमें कौन थे? भोला पासवान शास्त्री थे, आपको ध्यान रखिएगा। तो सूरज भान सिंह इसके पहले अध्यक्ष थे और विजय सांपला इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं। अन्य अध्यक्षों की यदि बात करेंगे हम लोग तो सूरज भान सिंह जी के बाद हैं बूटा सिंह, है ना, P L Punia, P L Punia दो बार बने हैं, आपको ध्यान रखना है, है ना। फिर यदि बात करें हम कि रमा, अ, रामशंकर कठेरिया जी हो गए, विजय सांपला जी हो गए, तो ये सब आपको ध्यान रखना है, है ना। तो यहाँ पे विजय सांपला जी दो बार हैं और उसके बाद क्या नाम था? पूनिया जी, है ना। पूनिया जी भी कितने बार हैं? दो बार हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। उपाध्यक्ष की बात करें तो उपाध्यक्ष कौन था? तो फ़कीर भाई बघेला जो है तो पहले उपाध्यक्ष थे और वर्तमान में अरुण हलदर जो हैं, अरुण हलदार जो हैं तो इसके उपाध्यक्ष हैं। अध्यक्ष जो होता है, जितने भी आयोग हैं उनमें अध्यक्ष को कैबिनेट मंत्री का, कैबिनेट, कैबिनेट, अ, केंद्रीय कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया जाता है, उपाध्यक्ष को केंद्रीय राज्य मंत्री का दर्जा दिया जाता है और जो सदस्य होते हैं उन्हें भारत सरकार के सचिव का दर्जा दिया जाता है, आप ध्यान रखेंगे। फिर दो हज़ार छह में जो हमने पीवीटी देखा, अ, सॉरी पीटीजी जो देखे हमने, प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप्स जो देखे, वो उनको परिवर्तित कर दिया गया पीवी, पीवीटीजीएस में, मतलब पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप, है ना, पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप्स कर दिया गया। और सर्वाधिक कहाँ पे है? तो उड़ीसा में मैक्सिमम है। मध्य प्रदेश में सात जो हैं तो पीवीटीएस पाए जाते हैं, जिनमें बैगा, भारिया और सहरिया प्रमुख हैं। ये तीन, बैगा, भारिया और सहरिया। उसके बाद अबूझमाड़िया, बिरहोर, कमर, पहाड़ी, कोरवा, ये सात जनजातियाँ जो हैं, तो सात जातियाँ जो हैं यह किसमें आती हैं? पीवीटीजीएस में आती हैं। और मैक्सिमम कहाँ पे है? तो उड़ीसा में है। फिर कुछ आर्टिकल्स की बात कर लेते हैं हम, जैसे three four two, three six six two four, three three eight ten, इनकी बात हम और कर लेते हैं।
तो 342 मतलब 342 जो आर्टिकल है उसमें राष्ट्रपति द्वारा एसटी का दर्जा दिए जाने की बात की गई है। राष्ट्रपति के द्वारा किसी भी जाति को एसटी का दर्जा दिया जा सकता है। और तीन सौ छाछठ के चौबीस में एसटी की परिभाषा दी गई है, है ना। 24 में एसटी है, 25 में देखेंगे तो एस, यहाँ पे ये एक चीज़ गलत हो गई, यहाँ पे एसटी लिख गया है, है ना। ये क्या है, ये है एससी, क्योंकि हम एससी पढ़ रहे हैं ना, तो है ना, तो ये एससी हो जाएगा। तो यहाँ पे 24 में क्या है, एससी दिया है, 25 में फिर क्या दिया गया है, एसटी दिया गया है, ऐसे ही आगे बढ़ता जाता है। और 33810 जो है तो उसमें कहा गया कि आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए भी यही आयोग कार्य करेगा, अलग से उसके लिए कोई आयोग नहीं है, आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए भी अनुसूचित जाति आयोग ही रहेगा। अब हम बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश के अनुसूचित जाति आयोग की। तो इसकी स्थापना की गई कब, 29 जून उन्नीस सौ पंचानवे। उनतीस जून उन्नीस सौ पंचानवे को इसकी स्थापना की जाती है M P P S C, M P S C आयोग की, है ना, मध्य प्रदेश राज्य अनुसूचित जाति आयोग। इसकी संरचना वन प्लस टू होती है, इसमें दो मेंबर होते हैं, अशासकीय मेंबर होते हैं। अवधि वही तीन साल की होती है। अब इसमें नियुक्ति, त्यागपत्र, रिपोर्ट, हटाना, सेवा शर्तें, ये सभी कौन करता है, राज्य सरकार के द्वारा किया जाता है। वहाँ पे सबकी कार्य राष्ट्रपति करते हैं, लेकिन यहाँ पे नियुक्ति, त्यागपत्र, रिपोर्ट, हटाना, सेवा शर्तें सभी काम जो है तो राज्य सरकार करती है। एक पॉइंट है मैप सेट, इसका फुल फॉर्म आप ध्यान देंगे, है ना, कि मैप सेट का फुल फॉर्म क्या है। तो मैप सेट है मध्य प्रदेश रोजगार प्रशिक्षण परिषद, मध्य प्रदेश रोजगार एवं प्रशिक्षण परिषद उन्नीस सौ इक्यासी है। और एक संस्थान है जिसका नाम है डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर राष्ट्रीय सामाजिक विज्ञान संस्थान महू, उन्नीस सौ अठासी में बना था। तो ये दो नाम आप याद रखेंगे, है ना। पहला मैप सेट उन्नीस सौ इक्यासी और दूसरा आप बाबा साहब अम्बेडकर राष्ट्रीय सामाजिक विज्ञान संस्थान महू उन्नीस सौ अठासी। तो इस तरीके से हमने इस आयोग को, जो एससी आयोग है, उसे हमने यहाँ पे पूरा किया। आपको यदि वीडियो अच्छा लगे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने मित्रों तक भी इसे ज़रूर साझा कर दें, है ना। आपने इस वीडियो को पूरा देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसकी पीडीएफ के लिए आप ज़रूर जुड़ जाएं टेलीग्राम चैनल से, है ना। कोई सुझाव हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। चलिए बढ़िया है, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, कोशिश करते रहिए, क्योंकि कोशिश किए बिना जय जयकार नहीं होती। एक से दो बार वीडियो देखना है, आगे बढ़ना है, जल्दी से पूरा सिलेबस कवर करना है। धन्यवाद।